तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं SQL COUNT, एवरेज और SUM Functions के बारे में। तो इन फंक्शन का काम होता है, तो सबसे पहले बात करते हैं Count फंक्शन की। Count फंक्शन का काम होता है नंबर ऑफ़ रोज़ को रिटर्न करना जब स्पेसिफाइड कंडीशन ट्रू होती है। तो यहाँ पर इसका काउंट सिंटेक्स दिया हुआ है। तो सबसे पहले सेलेक्ट कीवर्ड होता है, उसके बाद काउंट हमें लिखना पड़ता है, उसके बाद यहाँ पर हमारा कॉलम नेम होता है जिस कॉलम को काउंट करना होता है, और ये table नेम है। उसके बाद यहाँ पे कंडीशन देनी होती है। तो एवरेज फंक्शन इसी तरीके से होता है, that returns average value of numeric columns. ये एवरेज का सिंटेक्स है, सेम सिंटेक्स इसका भी उसी तरीके से जैसा काउंट का था। सेलेक्ट कीवर्ड शुरू में, फिर एवरेज AVG कीवर्ड, उसके बाद आपको यहाँ पे कॉलम नेम देना होता है जिसका एवरेज निकालना होता है। यहाँ पर table नेम होता है फ्रॉम के बाद, और ये कंडीशन होती है। इसी तरीके का कुछ सिंटेक्स SUM फंक्शन का भी होता है जो कि आपको यहाँ दिख रहा है। और ये हमारी डेमो डेटाबेस table है जिसका नाम है प्रोडक्ट। यहाँ पर प्रोडक्ट के पांच रिकॉर्ड दिए हुए हैं, पाँच फाइव रोज़ दी हुई है। सबसे पहले समझते हैं काउंट के एग्जाम्पल को। तो सिलेक्ट काउंट यहाँ पे है प्रोडक्ट आईडी और फ्रॉम प्रोडक्ट्स, यानी प्रोडक्ट्स नाम की जो table है, क्योंकि फ्रॉम के बाद table नेम लिखना होता है, तो जो table है हमारी वो प्रोडक्ट table है, तो प्रोडक्ट्स table यहाँ पर है। इसको देखते हैं तो इसमें हमें 77 रिकॉर्ड मिलते हैं और इसमें जिसको काउंट करना है वो है प्रोडक्ट आईडी। तो कितनी प्रोडक्ट आईडी है, ये प्रोडक्ट आईडी है, तो इसी को काउंट करना है। तो इसको करके देखते हैं, इसको यहाँ से रन कराते हैं तो आपको प्रोडक्ट आईडी मिलती है 77 और इसमें है भी नंबर ऑफ़ रिकॉर्ड यानी प्रोडक्ट आईडी 1 से लेके 77 है। तो इसीलिए प्रोडक्ट आईडी काउंट फंक्शन का इस्तेमाल करके हमें पता चल जाता है कितने नंबर ऑफ़ प्रोडक्ट आईडीज़ हैं। इसके बाद आप चाहें तो इसको रीनेम भी कर सकते हैं। जैसे अगर हम लोग यहाँ पर एस कीवर्ड का इस्तेमाल करें और यहाँ पे रीनेम कर सकते हैं नंबर ऑफ़ आईडीज़, तो ये आपको यहाँ पे दिखाएगा नंबर ऑफ़ आईडीज़ करके 77। इसके बाद है एवरेज फंक्शन यानी AVG फंक्शन। इसका काम होता है पर्टिकुलर कॉलम में जो वैल्यूज़ हैं उनको एवरेज करना, तो इसको कर सकते हैं। सिलेक्ट AVG यानी प्राइस, जो प्राइस कॉलम है इसमें जो हमें प्राइस कॉलम दिखती है सबसे लास्ट में आपको दिखाई देगी, ये है प्राइस कॉलम जिसमें आपको वैल्यूज़ दिख रही हैं 18, 19, 10, 22, ये सब कॉलम है, वैल्यूज़ हैं प्राइस कॉलम के, तो इन्हीं का एवरेज करेगा ये बताएगा।
तो इसको करते हैं, देखते हैं कितना एवरेज आता है प्राइस कॉलम का। तो प्राइस कॉलम का यहाँ पे ये वैल्यू एवरेज वैल्यू दिख रहा है AVG फंक्शन से 28.86636 ऐसे करके है ये। और इसमें यह भी है कि जो नल वैल्यूज़ हैं दे आर इग्नोर्ड, उनको इग्नोर कर दिया जाता है क्योंकि उनकी कोई वैल्यू नहीं होती है। उसके बाद है हमारा सम फंक्शन, तो इसको भी करके देखते हैं। तो यहाँ पर सम क्वांटिटी है उसको सम किया गया और ये table है ऑर्डर डिटेल्स। तो ऑर्डर डिटेल नाम की यहाँ पे table यहाँ दिख रहा है आपको। तो इसमें रिकॉर्ड है 518। तो ये table है, इसी टेबल्स में कितनी क्वांटिटी है यानी कि ये इसी का सम किया जा रहा है। तो इसको करते हैं सम ऑफ क्वांटिटी कॉलम, और ये किस में है, table नेम क्या है, फ्रॉम table नेम यानी ऑर्डर डिटेल्स, ऑर्डर डिटेल्स नाम की table है। तो इसको देखते हैं कितनी क्वांटिटी आती है, टोटल क्वांटिटी। तो ये है 12,743, तो ये एवरेज से आया। तो ये था एवरेज काउंट और सम फंक्शन, जिसका वर्किंग आपको समझ में आया होगा।